राधे राधे आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे जै भोले नात सुमबार है भगवान शंकर की किरपा आपनों को प्राप्त हो पूरे शिव परिवार की किरपा आपनों को प्राप्त हो आप लोगों के सारे कष्टों को भगवान दूर करें आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ भगवान शिव की सोमबार के कथा सोमबार के कथा सुनाने जा रही हूँ जितनी देर कथा सुने उतनी देर तक हाथ में दाहिने हाथ में साबूत चावल और थोड़े फूल उसे जरूर रखें कताप पूर्ण होने के बाद में उसे भगवान संकर के उपर अरपित कर दें एक साहुकार था जो भगवान शिव का अनन्य भक्त था उसके पास धन्य धान किसी भी चीज की कमी नहीं थी लेकिन उसके कोई संतान नहीं थी और वह इसी कामना को लेकर के रोज सिवजी के मंदिर जाकर दीपक जलाता था साथ में भगवान शंकर की बड़े ही भक्तिवाव पुर्वक पूजा करता था उसके इस भक्तिवाव को देकर एक दिन माता पार्वती ने सिवजी से कहा कि हे प्रभू यह साहुकार आपका अनने भक्त है इसको किसी भी बात का कष्ठ है तो आपको उसे अवसेदूर करना चाहिए शिवजी भोले पार्वती इस साहुकार के पास पुत्र नहीं है यह इसी से दुखी रहता है माता पार्वती कहती है कि हे इश्वर कृपा करके इसे पुत्र का वर्दान दे दीजे तब भोले नात ने कहा कि हे पारवती साहुकार के भाग में पुत्र का योग नहीं है ऐसे में अगर इसे पुत्र प्रावति का वर्दान मिल भी गया तो वह केवल 12 वर्ष की आयू तक ही जीवित रहेगा यह सुनने के बाद भी माता पारवती ने कहा कि हे प्रभु आपको इस साहुकार को पुत्र का वर्द देना ही होगा अनेता भक्त क्यूं आपकी सेवा पूजा करेंगे बड़े भक्ति भाव से यह साहुकार आपकी पूजा करता है इस उमीद से पूजा करता है कि इसके मनुकामना की पूर्थी होगी मापारवती बावत से कहती है कि किर्पया इसके भक्ति को देखते वे इसके मनुकामना की पूर्थी करें माता के बार बार कहने से बोले नात ने साहुकार को पुत्र का वर्दान दिया लेकिन साथ में यह भी कहा कि वह केवल बारह वर्स तक ही जिवित रहेगा साहुकार यह सारी बातें सुन रहा था इसलिए उसे न तो खुसी हुई और नहीं दुख वह पहले की तरह बोलेनात की पूजा अर्चना करता रहा उधा सिठानी गर्व बती हुई और नवे महिने में उसे सुन्दर बालक की प्राप्ती हुई परिवार में खुब हर्स उल्लास मनाया गया लेकिन साहुकार पहले की ही तरह रहा उसे बालक की 12 वर्स की आयू का जिक्र किसी से भी नहीं किया जब बालक की आयू 11 वर्स की हो गई तो एक दिन साहुकार की सिठानी ने बालक के विवाह के लिए कहा तो साहुकार ने कहा कि वह अभी बालक को पढ़ने के लिए कासी भेजेगा इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बलाया और कहा कि इसे कासी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस भी स्थान पर रुखना वह यग्य करना ब्रामन को भोजन कराते हुए आगे बढ़ना उन्होंने भी इसी तरह करते वे जा रहे थे कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवा था जिससे उसका विवा होना था वह एक आख से काना था उसके पिता ने जब अति सुन्दर साहुकार के बेटे को देखा तो उसके मन में आया कि क्यों ना इसे ही घोडी पर बिठा कर साधी के सारे कारे संपन करा लिये जाएं तो उन्होंने मामा से बात की और कहा कि इसके बदले में वह अथा धन देंगे वह राजी हो गए इसके बास साहुकार का वेटा विवा की वेदी पर बैठा और जब विवा का कारे संपन हो गए तो जाने से पहले उसने राजकुमारी को चुनरी के पल्ले पर लिख कर दिया कि तेरा विवा तो मेरे साथ हुआ लेकिन जिस राजकुमार के साथ भेजेंगे वह तो एक आख काना है इसके बादवा अपने मामा के साथ कासी के लिए चला गया उधर जब राजकुमारी ने अपनी चुनरी पर यह लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया तो राजा ने भी अपनी पुत्री को बरात के साथ विदा नहीं किया बारात वापस लोट गई उधर मामा और भांजे कासी पहुँच गए एक दिन जब मामा ने यग्य रचा रखा था और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजा के प्रण निकल चुके थे वह बहुत परिसान हुए लेकिन सोचा क अभी रोना पीटना मचाया तो ब्रामण चले जाएंगे यग्य का कार अधूरा रह जाएगा जब यह यग्य संपन हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया उसी समश्री पारवती उधर से जा रहे थे माता पारवती ने शिवजी से पूचा है प्रभू यह कौन रो हो रहा है तभी पता चलता है कि यह तो भोले नात के आसिर्वाद से जन्मा सहॅकर का पूत्र है तब माता पारवती कहती है कि स्वामी इसे जीवित कर दे अनिता रोते रोते इसके माता पिता के प्राव निकल जाएंगे तब भोले नातने का कि हे पारवती इसकी आयू तो इतनी थी वह भोग चुका है लेकिन माता के बार बार आगरह करने पर भोले नातने उसे जीवित कर दिया और लड़का ओम नवाश्रिवाय करते भी जी उठा मामा भांजे दोनों ने इश्वर को धन्यवाद दिया और अपने नगरी की ओर लोटे रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ बहुत सारे धन्धान के साथ विदा किया उदर साहुकार और उसके बत्ती घर के छट पर बैठे थे उन्होंने यह प्राण कर रखा था कि यदि उनका पूतर साहुकुसल नौ लोटा तो अच्छत से कूद कर अपने प्राण त्याग देंगे तब ही लड़के के मामा ने आकर साहुकार के बेटे और बहु के आने का सम माचा सुनाया लेकिन वह नहीं माने तो मामा ने श्रफद पुर्वग कहा तब तो दोनों का विश्वास हो गया और दोनों अपने बेटे भू का स्वागत कि उसी राज साहुकार को सुपने में सिव्जी ने दर्सन दिया और कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसन हुआ इसी प्रकार जो भी विक्ति कथा को पढ़ेगा और सुनेगा उसके समस्त दुख दूर हो जाएंगे और मनुवांचित सभी कामनाओं की पूर्ति होगी ओम नमाश्रिवाय इस प्रकार से यह सोंबार की कथा की समाप्ति होती है भवान शिव की कथा पॉंड हुई अब उस इस्तुति का पाठ करें करपूर गौरम करणावतारम यह इस्तुति करें इसके बाद भवान शंकर के पूर्ण मनो भाव से ध्यान लगा करके बड़े भाव पूर्ण तरीके से आर्थी करें गड़ेजी की पहले आर्थी करें फिर भवान संकर के आर्थी करें माता पार रखें आप फल है पंचाम्रित है और मेवा है सुखे मेवा भोवान संकर को भोग लगाया जाता है तो मेवा है जिन जिन चीजों का अपने भोग लगाया है उसे भोग लगाने के बाद में आरती पूरे परिवार को दें पूरे परिवार भावफून तरीके से आरती ले करने से भहावान शंकर का जो ये कता है इसको सुनने का पूहण फल प्रत होता है भुवान संकर के उपर कुछ न कुछ जो शिवलिंग है उसके उपर कुछ न कुछ दच्छना आवसे रख दें इस बात का ज़रू धियान रखें यदि घर में पूजा कर रहें तो पूजा इस्थान पर शिवलिंग हो फोटो हो जो भी उस पर कुछ दच्छना चढ़ा दें और यदि मंदीर में है तो भी दच्छना मां रख दें चलते समय उस दच्छना को उठाकर के दान पात्र में डाल दें या कोई पूजारी जी हो कोई पंडी जी हो मंदीर में तो पंडी जी को दे दें इस तरह से कुछ नो कुछ दान अवसे निकाले पूरी पूजा समाप् इससे चमा प्रार्तना अवस्य पड़े हैं। मैं एक मनुस्य हूं मेरी उसकल्ति को अवस्य छमा करें इस तरह से विनीत भाव से भावान से छमा मांगें जितनी देर कथा सुनें उतनी देर तक हाथ में दाहिने हाथ में साबूत चावर और थोड़े फूल उसे जरूर रखें कथा पूंड होने के बाद में उसे भावान स शिवाले में खड़े हूं चैय घर में हूं 108 बार जरूर पढ़ें रुद राष्ट का माला हो तो उसके उपर 108 बार जरूर पाठ करें ओमनमःस्यवाय का अभस्यजाब करें ने वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ओमनमःस्यवाय लिखें मेरे वीडियो को लाइक करें हर हर महादेव माता पारवर्ती की चैहो गणेशी की चैहो आज मैं आपनों को कथा सुनाने जा रही हूँ भवान शंकर और मा पारवती के विवाह की कथा हमारे पौरानी ग्रंथों में अनेका अनेक देवी देतों के विवाह का वर्णन है किन्तु जैसी भव्य सुन्दर बरात का वर्णन भवान शंकर और मा पारवती के विवाह के संदर्व में दिया गया है उसकी तूलना कहीं भी नहीं हो सकती है इस बरात के उसे में कहा जाता है कि इसमें संसार के सभी प्राणी समलित हुए थे और उनके भार से प्रिथवी अपनी धूरी पर जुक गई थी उसे संतुलित करने है तो भावान संकर ने महर से अगस्त को अपने आशिर्वात और उनके समस्त पुनिफल के साथ प्रिथवी के दूसरे छोर पर भीजा तब जाकर प्रिथवी का संतुलन सही हो पाया माता पार्वती का भवान संकर को तपस्या कर विवाह के लिए मना लेना भी एक असंभो कारे था क्योंकि माता सती के देहिवासन के पश्चार महादेव एरागी हो गये थे जब ये विवाहे तुमान गए तुनकी विवाह की तयारी में त्री लोग जूट गया बोले नाथ ही एक मात ऐसे देव हैं जो देव, देत, मानव, दानव, असुर, राक्षस, गंधर्व, नाग, किनर, यक्ष, भूत, बेद, पिसाच, बैताल, डाकनी, साकनी, यातुदान, ब्रह्म, राक्षस और इसके अतरिक्तिवी समस्त जातियों के लिए पुझ्जे हैं इसके अतरिक्तिवे पशुपतिनाथ हैं, इसी कारण पशुजातिवी उनकी विवाह में समलित होने के लिए तत्पर थे, इन में से कई तो ऐसे हैं जो एक दूसरे के घोर शत्रु थे, किन्तु देवा दिदेव के विवाह में समलित होने के लिए सारे मतवेत को भुला दि उधर सभी लोग सबसे पहले अपने पूरे ठाट बाट के साथ कैलास पर सारे देपता उपस्तित हुए शिव गण तलिंता से महादेव का शिंगार करने में बैस्त थे जटा जूट नाग रुद्राक्ष भास में मुंड माला इत्यादी से उनका शिंगार किया गया समस्त महादेव का अद्भूत रूप देखकर कह रही थी कि उनके योगी कन्या तो त्री लोग में नहीं मिलेंगी बारात और मित्र वर से परिहास ना करें ऐसा भला हो सकता है भवान विष्णुभी महादेव का यह रूप देखकर हस्ते वे बोले ऐसे अद्वित्य वर के लिए तो यह बारात योगी नहीं है अब असी कन्या के घर में हमें लज्जित होना पड़ेगा स्री हरी की ऐसी हसी ठीठोली सुनकर महादेव ने प्रसन होती वे नंदी से सभी को एकत्रित करने को कहा तब सब लोगों ने एक साथ ऐसा कोलाहल किया जिसकी तुलना नहीं हो सकती ह इस तरह से भवान शंकर की बरात निकली तुलसी दाजी लिखते हैं राम चरित मानस में कि बहुत ही सुन्दर वणन क्या है कोई मुक हीन विपल मुक का हूँ बिन पद कर कोई बहु बदबा हूँ विपल नैन कोई नैन भी हीना रिष्ट पुष्ट कोई अतितन खीना इस कोई बिना मुक का था किसी के बहुत मुक थे कोई बिना हाथ पैर का था तो किसी के बहुत सारे हाथ पैर थे किसी की बहुत से आँखे थी तो किसी की आँख नहीं थी कोई बहुत ही मोटा ताजा था तो कोई बहुत ही दुबला पतला था सभी देवी देखता अपने अपन शोभा दाई दिखाई दे रहे थे स्वयम चंडी देवी महादेव की बहन बनकर आई थी उनका रूप भी अद्भुत था उन्होंने सर्पों का आभूसन धारन किये था प्रेद पर सवार थी एवं सर्पर स्वन कलस उठाया हुआ था बरात के मद्वे भवान विष्णु वि एवं भवान ब्रह्मा, क्रमस, गरूर एवं हंस पर सारी विवस्ता का निरक्षन करते वे चल रहे थे माता गायत्री, सावित्री, सरस्वत्री, लक्ष्मी और अने पवित्र माताएं उस बरात की सोभा बढ़ा रही थी सब्त रिशियों से सभी रिशिमुनी स्वास्ती गा आगे बढ़ रहे थे, भवान शिव को तनिक पीछे छोड़ कर भवान विश्नु और परमपिता ब्रह्मा, शेश देवताओं, यक्ष गंधर्वों आधिव को लेकर आगे बढ़े, हिमाले के द्वार पर अनेका एनेक सुन्दर इस्तिरों की बीच माता पार्वती की माता म मैनावती ने सब का स्वागत किया, स्रीहरी ब्रह्मा जी और सभी देवकाओं का सुन्दर रूप देखकर मैनावती अत्यंत प्रवसन हुई, एवं ब्यागरता से भवान शिव के आनेकी प्रतिक्छा करने लगी, शिव गणों भूत प्रेतों से घिरे अदवूत वेश धा महादेव जब वहाँ पहुँचे तो उनका भ्यानक रूप देखकर नगरवासी डर कर पीछी हटने लगे, मैनावती तो मारे भै के अच्चित हो गई, वहाँ उपस्तित स्रेजडन एवं स्वयम हिमाले राज भी महादेव की लीरा ना समझ कर उनका वह रूप देखकर आंक में भरकर रोते हुए बोली, हे पुत्री क्या इस भ्यानक वेशदारी वर हे तो ही तुमने इतनी भीशन तपस्या की थी, अपनी ऐसी सुन्दर और कोमल पुत्री जिसकी संसार में कोई तूलना नहीं है, को मैं कदाब इस ओगर के हाथों नहीं सौपूंगी, पतानी नारत को मुझसे कौन सा ऐसा बैर था जो तुम्हारा लगन इस भवूत धारी के साथ लगवा दिया, चाहे मेरे प्राण ही क्यों न जाए, किन्तु मैं ये विवा नहीं होने दूंगी, इस प्रकार मैनावती अपने पुत्र को पकड़े विलाप करने लगी, तब माता पार आज ने अपनी पत्नी को समझाती वए कहा, कि प्रेत तुम कदाचित अपनी पुत्री को नहीं पहचान रही हो, पूर्वकाल में श्री राम की पत्नी सीता का रूप धरने के कारण, जिस जगत जनी सती को महादेव ने त्याग दिया था, वही इसी जन्मे तुमारी पुत् तहवर का स्वागत किया, तब अपनी सास को दुखी देकर महादेव ने कोमल स्वर में उनकी इच्छा पूछी, तब मैनावती ने उनसे उस ओगण के वेस को छोड़कर राज कुमारों वाला वेस धरने की इच्छा की, उनकी प्रातना को शिवकार कर भगवान सीव ने ना तक जो कोई देवी पारवती को अधभूत रूप देखकर आश्चर करते, वे महादेव की इस अतिसुन्दर रूप को देखकर मंत्र मुक्द हो गए, विवासे पूर्व वरवदु पक्षद्वारा अपने कुल का परिचह देने की रस्माई, तब परवत राज हिमाले ने गर्व पुर्वक अपने कुल का परिचह देते वे कहा, यह समस्त जगत जिस महाब्रह्मा से उत्पने हुआ है, मैं उनका पुत्र हूँ, सब तरिशियों से हित, सभी मानस पुत्र, प्रजा का पालन करने वाले महराज मनू, देवरसी नारदी त्यादी मेरे भ्राता है, मह देखकर सभी ने महादेव की ओर देखा, किन्तु वे मौन बैठे रहे, तभी हिमाले ने स्री हरी एवं अपने पिता ब्रह्मा जी से वर की कुल का परिचह देने को कहा, किन्तु वे दोनों भी मौन बैठे रहे, तभी सभी को दुविदा में देखकर देवरसी नारद ने अपनी वीडा वजाना अरंभ कर दिया, यह देखकर के मैनावती ने उनसे पूछा, इतनी गंभीर बात पर वे अपनी वीडा की धोनी को क्यूं दे रहे हैं, तब नारद जी ने कहा, हे देवी, मैं आपको महादेव की उत्पति के विसे में संकेत दे रहा हूँ, यह स्ट् से पहली चीज उत्पने हुई थी, वह ध्वनी, जो आदि नाद भी इन्ही निर्विकार महारुद्र द्वारा ही आस्तिक में आया है, इसी कारण से मैं अपनी वीडा को तार्न दे रहा हूँ, यह सुनकर हिमाले और मैनावती महादेव के चर्णों में जुक गए, एवं व इदि पुर्वक देवी पार्वती का विवा भूले ना से किया, स्वेम ब्रह्मा जी ने विवा संपन करवाया, तत पहसात मैनावती ने माता पार्विती को सेष्ट सती के कर्तबियों का उपदेश दिया, और फिर अनेका अनेक उपहार देकर परवत राजें अपनी पुत से सुने, यदि किसी कन्या अत्वा वर के विवाह में विलंभ हो रहा हो, तो इस कथा को सुनने से सिगरी उन्हें मन चाहे वरवदु की प्राप्ति होती है, हर हर महादेव बाबा भोले नात कीज़े, माता पारवती कीज़े, भगवान गणेश कीज़े, भगवान विष्णू कीज़े, सभी देवी देवताओं कीज़े, रिशी गणों कीज़े भगवान श्री गणेश जी की कथा कहानी का वरणन अने ग्रंतों में मिलता है, श्री गणेश जी ने कई लिलाएं ऐसी की हैं, जो श्री कृष्ट की लिलाओं से मिलती जुलती है, इन लिलाओं का वरणन गणेश पुराण, शिव पुराण, ब्रमवेर्थ पुराण में मि प्राय पूजा अर्चना में भगवान को तुलसी चढ़ाना बहुत पवित्र माना जाता है। प्राय पूजा जान कर श्वयम को ब्रह्मचारी बता कर उनके विवाह के प्रस्ताव को नकार दिया। इस बाद से दुखी तुलसी जी ने स्री गणेस जी को दो विवाह होने का श्राब दिया। श्री गणेस ने भी तुलसी जी को शाब दे दिया कि तुम्हारी संतान असुर होगी। एक राक्षस की मा होने का शाब सुनकर तुलसी जी ने स्री गणेस जी से माफी मंगी। तब स्री गणेस जी ने तुलसी जी से कहा तुम्हारी संतान शंख चून राक्षस होगा। किन्तु फिर तुम भगवान विष्णू और स्री किष्णू को प्रिय होने के साथ ही कल्यूग में जगत के लिए जीवन और मोक्ष देने वाली होगी। पर मेरी पुजा में तुलसी चढ़ाना शुब नहीं माना जाएगा। तब से ही भगवान शी गणेजी की पुजा में तुलसी वर्जित माने गई है। हर हर महादेव। बाबा भोले नात कीजये, माता पार्वती कीजये, भवान गणेश कीजये, भवान विष्णू कीजये, सभी देवी देवताओं कीजये। हैं चिह महालक्षमी ब्रत कथा वुठासक करें पूरे सूला दिन लगातर इस कथा को अबस्य सुनें इस कथा को सुनने खरकी दुख अर दरिदिता दूर होती है कहते हैं यह दरीदिता नासक कथा है इस कथा को सुनने से घर में सुख संपत्य और एश्वरी की प्राप्ति होती है हाथ में पुष्प और चावले ले यह ब्रत भादपद के शुक्ल पक्ष की अस्टमी तिति को अरम करके आस्विन मास के किश्ण पक्ष की अस्टमी को समापन किया जाता है ब्रत कथा एक समय की बात है महर्शी द्वैपायन ब्यासची हस्तीना पुर्ज आये उनका आगमन सुनकर के समस्त राजकुल के कर्मचारी महराज भिस्म सहित उनका सम्मान आधर कर राज महल में महराजा को सुवन के सिंगासन पर विराजमान करके और पाद आचमन से उनका पूजन किया ब्यासची के स्वत्स चित होने पर राज रानी गानधारी और माता कुंती ने हाथ जोड़ कर प्रश्मी किया कि महराज आप त्री काल्यग्य हैं तत्व दर्सी हैं आप से हमारी प्रातना है कि इस्त्रियों को कोई ऐसा ब्रत सरल पूजन बताईए जिससे हमारी राज लक् इस्तिर हो करके निवास करती हैं उस स्थान पर और सुख प्रदान करेंगी यह स्री महालक्षमी ब्रत जिसका पूजन प्रतिवर्श आसिन जिसे कि खुआर का मैना भी कहा जाता है कृष्ण ब्रक्ष की अस्ठमी को माना जाता है तब राज रानी गानधारी ने कहा कि हे मह आत्मन यह ब्रत कैसे आरंब होता है किस विधान से पूजन होता है यह विस्तार से बताने का कश्ट करें तब महर्श जी ने कहा कि भादपद शुक्ल पक्ष की अस्ठमी के दिन सुबह ब्रत का मन में संकल्प कर किसी जलासे में जाकर इस्टनान कर स्वक्ष वस्त्र पहन क ताजी दुरवा से महा लक्षमी जी को जलका तरपन दे कर प्रणाम करना चाहिए फिर घर आकर सुद्ध सोलह धागों का एक गंडा बनाकर प्रत दिन एक गाठ लगानी चाहिए इस प्रकार सोलह दिन की सोलह गाठ का एक गंडा तयार कर आशिन माह की किष्ण पक्ष की अस बना कर चंदोब तान कर उसके नीचे माटी के हाथे पर महा लक्षमी की मूर्ति स्थापिद कर तरह तरह की पुष्प मालाओं से लक्षमी जीवा हाथी का पूजन करके कई पकवान एवं सुवासित पदार्थों का नैवेद समर्पन करें शद्धा सहित महा लक्षमी ब्रत करने से आप लोगों को राज लक्षमी सदा इस्थिर रहेंगी ऐसा विधान बताकर ब्याजी अपने आश्रम को प्रस्थान कर गए इस इधर समय अनुसार भादपत मास के शुक्ल पक्ष की अश्टमी से समस्त राजघरानों की नारियों एवं नगर इस्त्रियों ने स्री महा लक्षमी के ब्रत का ब्रत आरंब कर दिया बहुसी नारी गांधारी के साथ प्रतिष्ठा पाने है तो ब्रत का साथ देने लगें कुछ नारी माता कुंती के साथ भी ब्रत को आरंब करने लगें पर गांधारी जी द्वारा कुछ द्वेश भाव चलने लगा ऐसा होते होते 15 दिन ब्रत के समाप्त होकर 16 दिन आश्यमीन कृष्ण पक्ष की अस्टमी का दिन आ गया उस दिन प्रात्य काल से नर नारियों ने उस्सो मनाना आरम कर दिया और समस्त नर नारी राज महल में गांधारी जी के हां उपस्तित हो तरह तरह से महालक्ष्मी जी के मंडप वा माटी के हाथी बनाने और सजाने की तैयारियां करने लगी गांधारी जी ने नगर के सभी प्रतिष्ठित नारियों को बुलाने को सेवक भेजा पर माता कुंती को नहीं बुलवाया और नहीं कोई सूचना भेजी उस सो वादे के धुन गुंजारने लगी जिसे सारे हस्तिनापुर में खुशी के लहर दोड़ गई माता कुंती ने इसे अपना अपमान समझ कर बड़ा ही रंज मनाया और वह दुखी हो गई और ब्रत की तैयारी नहीं की इतने में महाराज युदिष्ठिर, अर्जुन, भीमसे, नकुल, सहदेव, सहित, पांचो पंडो उपस्तित हो गए तब अपने माता को गंभीर देखकर अर्जुन ने प्रातना की कि हे माता आप इतनी दुखी क्यों है क्या हम आपके दुख का कार्ण समझ सकते हैं और दुख करने में भी सहयक हो सकते हैं आप बताएं तब माता कुंती ने कहा कि बेटा जाती अपमान से बढ़कर कोई दुख नहीं है आज नगर में स्री महालक्षमी ब्रत उस्सों में रानी गांधारी ने सारी नगर की ओरतें समान से बुलाई पर इश्यवर्स मेरा अपमान कर उस्सों में मुझे नहीं बुलाया पार्थने का हे माता, क्या वह पूजन का विधान सिर्फ दुरियोधन के ही मल में हो सकता है? आप अपने घर में नहीं कर सकती हैं, तब माता कुंटी ने कहा कि बेटा कर सकती हूं पर वह साज सामान इतनी जल्दी तयार नहीं हो सकता है क्योंकि गांधारी के सो फुत्र हैं और सो फुत्रों ने माटी का विसाल हाथी तयार करके पूजन का साथ सजाया है वह ऐसा विधान तुमसे ना बन सकेगा और उनके उस्सों की तैयारी आज दिन भर से हो रही है तब पार्थ ने कहा हे माता आप पूजन की तैयारी कर नगर में बुलावा फिराएं मैं ऐसा हाथी पूजन को बुला रहा हूँ जो आज तक हस्तिना पुरवासियों ने न देखा हो और नहीं पूजन किया हो मैं आज ही इंद्र लोग से इंद्र कहा थी एरावत जो पूजनी है उसे बुलाकर तुमारी पूजा में उपस्थित कर दूँगा आप अपनी तैयारी करें इधर माता कुंती ने सारी नगर में पूजा का धिंदोडा पिटवा दिया और पूजा की विशालते यारी होने लगी तब अरजुन ने सुर्पति को एरावत भेजने का पत्र लिखा और एक दिवे वाण में बांध कर धनुष पर रख कर देव लोक इंद्र की सभा में भ पढ़ा तो आश्चर से अरजुन को लिखा कि हे पांडु कुमार एरावत तो भेज दूंगा पर वह इतनी जल्दी स्वर्ग से कैसे उतर सकता है तुम इसका उत्तर सिग्र ही लिखो पत्र पाकर अरजुन ने पत्र में बाणों का रास्ता बना के हाथी उतारने की बात लि साज सामान से एरावत को सजाया देव लोक की अंबर जूल डाली गई सुवन की पालकी रत्न जडित कल्षों से बांधी गई माथे पर रत्न जडित जाली सजाई गई पैरों में घूरू सुवन मनिया बांधी गई जिसकी चकाचंद पर मौनावजाद की आँखें नहीं ठ इधा सारी नगर में धूम हुई कि कुंती माता के घर सजीव इंद्र का एरावत बाणों के रास्ते पर स्वर्ग से उतर कर पूजा जाएगा। उपस्तित होने लगी। देखते ही देखते सारा महल पूजन करने वाली नारियों से ठसा ठस भर गया। अग्या पाकर एरावत स्वर्ग से बाणों के बनाए रास्ते से धीरे धीरे आकास मार्ग से उतरने लगा। जिसके आभूशों की आवाज नगरवासियों को आने लगी। एरावत की दर्शन के लिए नर नारियों ने जैजैकार के नारे लगाने आरम के ठीक सायंकाल एरावत माता कुंती के महल के चौक में उतर आया। समस्त नर नारियों ने पुष्प माला अभीर केसर को चढ़ा कर हाथी का स्वागत किया। महाराज धौम में पुरोहित द्वारा एरावत पर महालक्षमी जी की मूर्ती स्थापना करके वेद मंत्रों द्वारा पूजा की गई। नगरवासियों ने लक्षमी पूजा का कारे करके एरावत की पूजा की फिर तरह-तरह के मेवा पकवान एरावत को खिलाय गये उपर से जमना जल पिलाय गया फिर तरह-तरह के पुष्पों की एरावत पर वर्षा की गयी। पुरोहिद द्वारा स्वस्ति पुन्याह वाचन पर ब्रति नारियों द्वारा लक्ष्मी जी का पूजन विधान से कराया गया। कुंती ने ब्रत के डोरे के गंडा में सोलहमी गाट लगाया कर लक्ष्मी जी के सामने समर्पन किया। ब्रामनों को पकवान, मेवा, मिठाई दे कर भोजन की विवस्ता की। तब वस्त्र, द्रव, सुवर्ण, अर्ण, आभुशन दे कर ब्रामनों को संतुष्ट किया। ततपश्चात सभी नर्नारियों ने महालक्ष्मी जी का दिपक जलाकर प्रेम से संपुन पूजन कर आरती आरम की। के घर में आंगन में इसी तरह से सुन्दर तरीके से माता लक्ष्मी का पूजन हो सदा सर्वदा पूजन होती रहे और उनके पर सभी पर होती रहे। महालक्षमी जी की पूजा भादपद किश्पक्ष की अस्टमी तिथी से आरंभो करके आसिन मास की अस्टमी तिथी तक यह महालक्षमी पूजन चलता है जो की पूरे 16 दिन तक चलता है इस कल्यूग में इंसान की जर्त भी होती है जब उसके पास लक्षमी होती है धन होता है वैवो होता है तभी उसका येश होता है सारे गुणगान सब पुछ धन और वैवो पर टिका हुआ है इसे बहुत ही जरूर है कि लक्षमी की किरपा सब पर बनी रहे हैं जो कोई भी इस ब्रत का अनुष्ठान करता है 16 दिन के लिए कहते हैं माता लक्षमी उस पर पसंद होती है उसे धन धान वैवो लक्षमी यस कीरती सभी चीजों की प्राप्ति होती है मेरा ये वीडियो कैसा लगा किरपा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में माता लक्षमी की जैहो अवस्य लिख दें वीडियो को लाइक करना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर दें बेल आइकन जरूर दफा दें जो को भी मेरे इस वीडियो पर नए हूं कि ये वीडियो को लाइक जरूर कर दें धन्यवाद